बहेडी में तैसील सबागार में NRC को लेकर प्रसाशन ने नगर के मस्दितों के इमावों के साथ मीटिंग की बहेडी के जम्मदार लोगों ने प्रसाशन के मुकदमे से नगर के मस्दितों के इमावों के नाम निकालने की गोहार लगाई थी बहेडी में तैसील सभागार में ADM और S.P. बरेली के साथ इस्थानिय प्रसाशन ने नगर के इमामों को बुला कर मीटिंग रखी ADM B.K. सिंग ने NRC और C.A. के बारे में बताया कि NRC लागू होने से देश में रहने वाले मुसल्मानों को कोई खत्रा नहीं है जो बाहर से आए चाहे हिंदू हो या मुसल्मान NRC उन्हीं लोगों पर लागू की जाएगी वहीं S.P. देहात बरेली संसार सिंग ने नगर के सम्मानित लोगों में से प्रमोद लाल जी ने कहा कि हमारी बहेडी की गंगा जमुनी तैजीब की मिसाल दी जाती है आज़ादी के बाद से आज तक हिंदू मुसल्मान में कोई भी दंगा नहीं हुआ है दोनों समुदाय के लोग आपस में मिलकर रहते है कि इस तरह से शाक्ति हमारे जिले में रही अभी तक और से जिले रामपुर में भी कही ना कहीं अमन्चाइन खराब हुआ है जब पूरे हंदुस्तान में जगा जगा आग लग रही है कई जगा खबरें देख रहे हैं तो लोगों की मौते भी हुई है लेकिन हमारे पूरे जन्पत बरेली में कहीं किसी तरह की छुटपुट घड़ना भी नहीं हुई है अब इस तरह से मुकदमे अगर लिख दिये जाएगे तो कहीं ने कहीं आखरोश पहलेगा और इसमें मुकदमे जो लिखे गए वो तमाम बहड़ी के कजबे के इमामों के खिलाफ लिख दिये गए जो जिनका कहीं बिचारों का अता पता नहीं था, कोई इनका लेना देना नहीं था उस जूलूस से, उसके बारे में मैंने S.P.R.A. सहप को अब बबत कर आया था जुलूज वाले दिन बता रहे हैं कि ग्यापन लेने नहीं कई लोगों ने सूचना दे थी क्या पिरशासन की कोई नाकामी रही थी उतिने नहीं पिरशासन की कहीं न कहीं इसमें खामी रही है कि मेरी खुद बात हुई कि हम चंद लोगों से ग्यापन ले लिये जाए तो मना करा गया कि डियम साब ने कप्तान साब ने मना कर दिया कि हम ग्यापन लेने को उपर से मनाई है तो ये कहीं न कहीं लोगों में आक्रोश किसा क्योंकि ये हमारा समवैदानिक अधिकार है अगर सरकार की किसी बाद से असाहमत हैं तो हम अपनी असाहमती समयदानिक दाइरे में रहते हुए ही दर्ज करा सकते हैं तो यह हमारा वो दरज कराने का तरीका यहीं है यह है कि हम अपना कोई मेमरानडम ग्यापन देया अधिकारीओं को वह हमारे ग्यापन को लेकर आप सरकार तक पहुचार है।